गाइस कि आपने कभी अपने ब्लड को माइक्रोस्कोप के नेचे रख कर देखा है कि वह कैसा दिखता है और साथ ही आपकी जीब जो माइक्रोस्कोप से देखने पर कैसी दिखती है ऐसे ही अमेजिंग और रेंडम फैक्ट को जानने के लिए बंद रहिए वीडियो के एंड पर लेकिन सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब ताकि हमारी मुलाकात आगे भी इसी तरह होती रहे दोस्तों बच्पन में जब हम बुक में बलड के बारे में पढ़ते थे तो हमें बलड कुछ इस तरह दिखाते है पर लेकिन जब हम बलड को अपनी आखों से देखते है तो वो हमें कुछ लिक्विड फोम में दिखाई देता है ऐसे में हम कन्फूज हो जाते है कि टीचर पाकिर हमें क्या बताना चाता है दरासल बलड इसी फोम में होता है क्योंकि ये एक माइक्रोस्कोपिक इमेज होती है जब आप अपने बलड को माइक्रोस्कोप के नीचे रखकर 400 गुना जूम करेंगे तो आपको अपने पेपर को माइक्रोस्कोप के नीचे रखकर देखेंगे तो वो हमें कुछ इस तरह दिखाई देगा पर लेकिन पेपर तो वाइट होता है तो फिर वो हमें ऐसा क्यों दिखाई देता है क्योंकि पेपर को सूखी घास की पत्ती से मिलाकर बनाया जाता है जिसकी वज़ा से वो को हमें इस तरह दिखाई देता है और नंबर 3 दोस्तों जुबान हमारे सरीर का काफी एहम इसा होता है जिससे हमें खाने का टेस्ट पता चलता है पर लेकिन जब हम अपने जीव को अपने आखों से देखते हैं तो वह हमें बहुत ही स्मूध लगती है पर लेकिन माइक्रोस् ये तो आपको पता ही होगा जो जमने के बाद खुद का एक लेयर बना लेता है जिस पर आप चल भी सकते हो पर लेकिन बर्फ को जब मैक्रोस्कोप में नीचे रख कर देखा गया तो बर्फ का इस ट्रक्चर हमें कुछ इस तरह दिखाई दिया जैसा कि मानों कि आर्टिस्ट ने खुबसुरत रिजाइन बना दिया हो दिरासल बर्फ ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें पानी की भाप फस जाती है जिससे ये रिजाइन बन जाता है नमबर फाइव गाइज आँके हमारे सरीर का कितना एहम इस्सा होती है ये तो आप जानते ही होंगे इसके बीना जिन्दगी में कोई बलैक होल नहीं होता बलकि हमारी आँकों का लेंस होता है जिससे हम सब कुछ देख पाते है तो गाइस ऐसी अमेजिंग और रैंडम वीडियो को जानने के लिए चैनल को अभी सबस्क्राइब पर ले क्योंकि हमारे वुलाकात आगे भी इसी तरह होने वाली है